कहानी कुबडा तांत्रिक जमशेदपुर में चोरी की वारदात बढ़ती जा रही थी ये चोरी किसी के घर में नहीं बलकि बाजार, सडक, गली, महले इन जगहों पे गोमने वाले लोगों की जेवों से उनके परस के घायब होने की थी आदमियों की जेवों से परस और अड़तों के हाथों से परस घले से चेन, ये सब चीज़े किसी जादू की तरह घायब हो रही थी चारों तरफ, अल्ला मच चुका था कि ये सारे चोर कुबडे हैं पुलिस कुबडे चोरों को ढूण ढूण कर परिशान हो चुकी थी शेहर से लेकर गाउं तक चप्पे चप्पे पर पुलिस लगी थी लेकिन उसके बावजूद चोरों का कहीं अता पता नहीं था कई बार तो ऐसा होता कि पुलिस खड़ी रहती और एक कुबड़ा आता चोरी करता और पुलिस के सामने से ही भाग जाता कुबडे चोर चारों तरफ आतंग फैला चुके थे जिदर देखो उधर अफरा तफरी का माहौल था जब लाग कोशिश के बाद भी चोर पकड में नहीं आये तो आखिर कार परेशान होकर इंस्पेक्टर ने सभी पुलिस वालों की मीटिंग बुलाई चारों तरफ चोरों का अतंग फैलता जा रहा है आप लोग कैसे काम कर रहे हैं कि अभी तक एक भी चोर पकड नहीं पाए या तो आप लोग इमानदारी से काम नहीं कर रहे हैं या फिर चोर बहुत चालाग है चो चोरी करके भूत की तरह गायब हो जाता है अगर आप लोग नहीं कुछ कर सकते तो बता दीजिए फिर मैं आप लोगों के खिलाप कुछ करता हूँ इंस्पेक्टर की बास तुनकर सारे सिपाही टर जाते हैं लेकिन उनमें से एक सिपाही उटकर बोलता है सर हम बहुत इमांदारी से कोशिश करते हैं फिर भी चोरों को पकड़ नहीं पाते उसका एक कारण है सर सर चोर चोरी करते ही इतनी तेजी से भागते हैं जैसे तार के अंदर बिजली दोड़ती है हम चोरों का पीछा करते हैं लेकिन उन्हें पकड़ नहीं पाते सर ये सभी चोर कुबडे हैं उसके बावजूद इतनी तेजी से दोड़ते हैं कि पीछार करना मुश्किल है। सिपाही की बास सुनकर इंस्पेक्टर थोड़ा सोचता है, पिर कहता है। देखिये मैं कुछ नहीं जानता, कुछ भी करो लेकिन इन कुबड़े चोरों को पकड़ो। पुलिस वाले कुबड़े चोरों को पकड़ने के लिए निकल पड़ते हैं। सिपाही रमेश और विक्रम चोराहे पर ड्यूटी कर रहे हैं। और आपस में बात कर रहे हैं। तभी एक आदमी आकर उन दोनों से पूछता है। अरे सर क्या आप मुझे नरायन हलवाई के मिठाई की दुकान बता सकते हैं। हाँ हाँ क्यों नहीं। हम भी वही नाश्ता करने जा रहे थे। चलो चलते हैं। वा आदमी उन दोनों पुलिस वालों के साथ नरायन हलवाई के मिठाई की दुकान पर पहुंचता है और नरायन से बोलता है भाईया मैं 30 किलोमेटर दोर से आया हूँ केवल आप से मिठाई लेने क्योंकि आप शुद्ध मिठाईया देते हो भाईया ऐसा करो कि 5 किलो बरफित दे दो और पैसा बता दो कितना हुआ हम एक हजार रुपए नरायन लाला को पैसा देने के लिए जैसे ही वो आदमी अपना पर्स निकालता है तभी ये कुबड़ा चोर पुलिस की वर्दी में आता है और आदमी का पर्स लेकर भागने लगता है दोनों उस कुबड़े का पीछा करते है तभी विक्रम को लगता है कि ये चोर तो जाना पहचाना लग रहा है अब विक्रम और तेज दोड़ने लगता है और आखिर कार कुबड़े का चेहरा देखे लेता है चहरा देखने के बाद विक्रम घबरा कर रुख जाता है ऐसा लगता है कि उसके पैर एकदम चाम हो गया हूँ विक्रम को रुखता देख रमेश पूछता है विक्रम रुख क्यों गए? हम उसे बस पकड़ने ही वाले थे विक्रम घबराते हुए रमेश से बोलता है अरे यार जो मैंने देखा उसे सुनकर तुमारे होश उड़ जाएंगे अरे ऐसा क्या देख लिया उस चोर में जो तुम इतना घबरा रहे हो रमेश तुमने देखा इस कुबड़े चोर को ये कोई और नहीं अपने ही थाने का सिपाई कुबे था कुबेर था? अरे क्या बात कर रहे हो ये कैसे उर सकता है ये तो कुबड़ा था और कुबेर तो बिलकुल ठीक है यार वही तो सोच रहा हूँ कि कुबेर तो बिलकुल ठीक है फिर ये कुबड़ा कौन है इस बात को लेकर दोनों परेशान हो जाते हैं रमेश विक्रम से बोलता है विक्रम चलो चलो थाने चलते हैं वहीं सच्चाई का पता चलेगा कि ये कुबडा कुबेर ही था या कोई और दोनों सिपाही थाने पहुँचते हैं और धाना इंचार्च को सारी घटना बताते हैं, फिर कुबेर के बारे में पता करते हैं, लेकिन जब मालुम होता है कि कुबेर धाने में नहीं है, तो दोनों को मामला कुछ-कुछ गड़भर लगने लगता है। फिर रमेश विकरम से बोलता है। विक्रम ये किसी तांत्रिक का काम लगता है मुझे तो, हमें किसी बड़े तांत्रिक के पास जाना होगा, वही इसका हाल निकाल सकते हैं। पही कहते हो रमिश, जितना जल्दी हो सके हमें तांत्रिक के पास जाना ही होगा। दोनों सिपाही तांत्रिक के पास जाते हैं। सारी बात सुनने के बाद तांत्रिक ज्यान में बैठ जाता है। और थोड़ी देर के बाद आँखे खोलता है, फिर बोलता है। अच्छा, तो ये बात है, वो कुबड़ा लोगों को घुलाम बना कर अपना काम करवाता है। रमेश और विकरम तांत्रिक की बात को समझ नहीं पाते, फिर उससे पूछते हैं। क्या हुआ बाबा कुछ दिखा आपको। तुम्हारा कुबेर अब तो कुबड़े तांत्रिक के वश में है। बहुत सारे लड़कों को इसने अपने वश में कर रखा है। उन सभी पर काला जादू करके कुबड़ा बनाता है। और फिर उनसे चूरियां करवाता है। तांत्रिक की बाद सुनकर विक्रम सिपाही बोलता है। बाबा हम उस कुबड़े तांत्रिक तक पहुँच कैसे सकते हैं ये बताइए। एक बार फिर तांत्रिक ध्यान लगाता है। और कुबड़े तांत्रिक की गुफा का पता लगा कर बोलता है। मैंने पता लगा लिया है। चलो मेरे साथ। उस कुबडे तांत्रिक का खेल खत्म करते हैं। तांत्रिक और दोनों सिपाही एक साथ कुबडे तांत्रिक की गुफा की तरब जाते हैं। थोड़ी धूर चलने के बाद एक जंगल पड़ता है। तांत्रिक उस जंगल के अंदर गुसने लगता है। सिपाही डरते हुए तांत्रिक के साथ पीछे-पीछे चलते रहते हैं और थोड़ी देर चलने के बाद उन्हें एक काली गुफा दिखाई देती है गुफा के आसपास कई गाड़ियां भी खड़ी रहती हैं विक्रम और रमेश चारों तरफ देखते हुए चलते हैं गुफा के अंदर जाते हैं गुफा के अंदर जाते ही उन्हें बहुत से कुबड़े दिखाई देते हैं जो एक जगा पर चुप चाप बैठे हुए हैं बिना हिले टुले तभी उन्हें कुबेर भी बैठा हुआ दिखाई देता है कुबेर को देख रमेश उसके पास जाता है और जैसे ही छूने के लिए आगे बढ़ता है तो तांत्रिक उसे रोकता है रुकोब मत छूना मत छूना उसे ये कुबडे तांत्रिक के वश में है तुम्हारे छूते ही कुबडे तांत्रिक को पता चल जाएगा और वो इन सब गुलाम कुब्रों को मार देगा तांत्री की बात सुनकर रमेश पीछे हड़ जाता है फिर तीनों गुभा के और अंदर जाते हैं तो देखते हैं कि कुब्रे तांत्री के पास बहुत से गुड्डे रखे हुए है और वो एक गुड्डे में सुई चुभो रहा है ये देख तांत्री क समझ जाता है कि कुब्रा तांत्री को गुड्डे में सुई चुभाता देख रमेश तांत्री के पूछता है बाबा ये कुब्रा कर क्या रहा है? ये गुड्डे में सुई क्यों चुभो रहा है? कर उसमें सूई चुपो देता है और उसे अपने बसंडे लेकिन अब मैं इसे किसी को بसंडे करने नहीं दूँगा तान्त्रिक बाबा कुबडे तान्त्रिक के सामने जा कर बोजते हैं एक उबडे इन सब को छोड़ दे नहीं तो तुझे जलाकर बस्म कर दूंगा तू कुछ नहीं कर सकता मेरा अभी तुझे भी बस्में कर लूँगा कुबड़े की बात सुनकर तांत्रिक पाबा खुस्से से भर जाते हैं और कमंडल से जल लेकर कुबड़े के उपर फेकते हैं जिससे कुबड़ा तांत्रिक रस्सी से बन जाता है और जोर-जोर से कराने लगता है अब मुझे छोड़ दो, छोड़ दो मुझे, मुझे जाने दो छोड़ दूंगा, पहले ये बता कि लोगों को बस्में करके तुचोरी क्यों करवाता है उनसे फिर कुबड़ा तांत्रिक कराते हुए अपनी कहानी बताता है मैं कुबड़ा ही पैदा हुआ था, बचपन से ही सब लोग मेरा मजाक उड़ाते थे कोई भी मुझे पसंद नहीं करता था और एक दिन सबने मिलकर मुझे गाउं से भगाने की चाल चली मुझे जूटे चोरी के इलजाम में गाउं से बाहर निकाल दिया बस उसी दिन से मैंने ठान लिया कि सबसे बदला लूँगा जंगल में भटकते हुए मुझे एक जादुगर मिल गया जिसने मुझे से मेरे दुखी होने का कारण पूछा तो मैंने सब कुछ उसे बता दिया उसके बाद वो जादुगर मुझे इस गुफा में लेकर आया और सारे तंत्र मंत्र सिखा कर बहुत बड़ा तंत्रिक बना दिया इसलिए मैं सब को पस में करके उनसे चोरी करवाता हूँ और खुब पैसे कमाता हूँ और जब मुझे लगता है कि इससे काम निकल गया तो उसे पुलिस से पकरवा देता हूँ तंत्रिक बाबा पूछते हैं कैसे पकरवा देते हो जैसे ही वो पाकिट मारी करते हैं तो अब तुरंत मैं उनका जादू खतम कर देता हूँ जिससे वो तेज भाग नहीं पाते और पकड़े जाते हैं अब तुमारा खेल खतम है अब तुमारी भलाई इसी में है कि सब को मुक्त कर दो तो मैं तुम्हें छोड़ दूँगा कुबडा तांत्रिक तांत्रिक बाबा की बात मान जाता है और सभी को मुक्त कर देता है तांत्रिक बाबा भी अपना वादा पूरा करते हैं और कुबडा तांत्रिक को छोड़ देते हैं साथ ही साथ रमेश और विक्रम गाव वालों को चितावनी देते हैं कोई भी कुबड़े के साथ भेदभाव नहीं करेगा जो करेगा उसको हम जेल में डाल देंगे अब गाव वाले कुबड़े के साथ प्यार से रहने लगते हैं और अब कुबड़ा हर रोज बर्गत के पेड़ के पास बैठता है और बच्चों को जादू दिखाता है